पहला क्वेश्चन है 738 ईस्वी में अरबों को पराजित किया था। प्रतिहारों ने पराजित किया था 738 ईस्वी के अंदर यहाँ पर अरबों को, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? तो कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है ये बनवाया था नरसिंह देव प्रथम के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले तोमर राजपूतों के काल में राजधानी बनी थी, यहां पर यह बनी थी दिल्ली। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सुल्तान महमूद कहां का शासक था? सुल्तान महमूद था गजनी का शासक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा करवाया था? तो कुतुब मीनार जो है ये करवाया था इल्तुतमिश के द्वारा। इल्तुतमिश गुलाम वंश का शासक था। इसका शासनकाल 1210 से प्रारंभ होता है और 1236 तक। अगला क्वेश्चन है, नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? यह था इल्तुतमिश। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, किसको शक्तिशाली नोबलों के एक समूह है चिहालगानी के विनाश का श्रेय दिया गया है? यह दिया गया है बलबन को। चिहालगानी जो 40 चोर थे उनका समूह था यहां पर, 40 सरदारों का, सॉरी सरदारों का, ठीक है, 40 सरदारों का एक समूह था जिसको यहां पर चिहालगानी बोला जाता है और उसके विनाश का श्रेय जो है ये बलबन को दिया जाता है। आपको पता होना चाहिए बलबन भी है ना, बलबन ये भी चिहालगानी का एक प्रमुख सदस्य हुआ करता था किसी टाइम पर, ठीक है। चिहालगानी या फिर फोर्टी के रूप में विख्यात तुर्की सामंतों की शक्ति को भंग करने का प्रथम दिल्ली सुल्तान जो है वो कौन बना? तो ये बलबन बना यहाँ पर, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। भारत की पहली महिला शासक कौन बनी थी? भारत की पहली महिला शासक बनी थी रजिया सुल्तान 1236 के अंदर और इसका शासनकाल 1240 तक रहता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन देखिए, दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे, तो दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे तुर्की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत वंश की विशालतम स्थायी सेना किसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया गया था, बनाई गई थी यहां पर? तो ये यहां पर अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाई गई थी।
बाजार विनिमय प्रणाली आरंभ की थी। बाजार विनिमय प्रणाली आरंभ अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा की गई थी। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा एवरीवन। किसने भारत का तोता कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है भारत को तोता? अमीर खुसरो को कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। किस कारण से महमद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था? तो ये जो कारण था ये था वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। ठीक है, भारत में चमड़े की प्रति मुद्रा किसने प्रारंभ की थी? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन बना था? तो फिरोज शाह तुगलक बना था, पहला सुल्तान जिसने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था। यात्री इब्न तूता कहां से आया था? तो यात्री इब्न तूता जो है ये मोरक्को से भारत में आया था। कुतुब मीनार को जिस जैसे हम आज उसे देखते हैं, अंततः पूर्ण पुनः निर्माण किसने करवाया था? तो ये फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाया गया था। किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? तो तुगलक वंश के संस्थापकों ने यहाँ पर सबसे अधिक समय तक यहाँ पर शासन किया था। भारत में तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश शासन में आया था? यह आया था सैयद वंश। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब प्रारंभ हुआ? यह हुआ था 1526 ईस्वी में। सल्तनत काल में किस काल उन्नति सर्वाधिक हुई थी? तो ये स्थापत्य कला की जो उत्पत्ति उन्नति है वो सर्वाधिक हुई थी। अगला क्वेश्चन है, सूफी आंदोलन मूलतः कहां से प्रारंभ हुआ? सूफी आंदोलन है ये फारस यानी कि पर्सिया से प्रारंभ हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अमीर खुसरो का संगीतज्ञ था और सूफी संत, फारसी, हिंदी के लेखक और विद्वान इतिहासकार भी यहां पर माना जाता है इन्हें। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अलवार संतों का आविर्भाव किस आधुनिक राज्य में से हुआ है? ये तमिलनाडु से हुआ है इसका प्रारंभ। शिवाजी के समय साम्राज्यिक सॉरी समसामयिक मराठा संत का नाम था यहां पर, यह है संत तुकाराम। विजयनगर के शासकों ने प्रत्याहत प्रत्याहित किया है किसको? तमिलनाडु को, तेलंगाना को, तेलुगु को और संस्कृत को। यहां पर ये तीनों जो लैंग्वेज है इनको यहां पर प्रोत्साहित किया है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन, आप इसे नोट डाउन जरूर कर लेना।
अगला क्वेश्चन है, 1420 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में आने वाले इटली में यात्री का नाम बताइए। ये था निकोलो डी कोंटी। कृष्णदेव राय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? कृष्णदेव राय ने अमुक्त माल्यद बुक जो है वो इन्होंने लिखी थी। विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल कहते हैं, तो इसे कहा जाता है हम्पी। अगला क्वेश्चन है, तालीकोटा की प्रसिद्ध लड़ाई कब हुई थी? तो तालीकोटा की जो प्रसिद्ध लड़ाई है ये हुई थी 1565 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, बहमन शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबद का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था मोहम्मद आदिल शाह के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बीजापुर अपनी किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है गोल गुंबद के लिए यहां पर यह फेमस माना जाता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ किसने बनवाया था? तो ये राणा कुंभा के द्वारा यहां पर बनवाया गया था। ये काफी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। सुविख्यात कोहिनूर हीरा किस खान से निकाला गया था? ये गोल गोलकुंडा की खानों से इसे निकाला गया था। पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? पानीपत की पहली लड़ाई 1526 के अंदर यहां पर लड़ी गई थी, जिसके बाद बाबर ने यहां पर अपना शासन है वो विस्तृत किया था। बाबर ने तुझके बाबरी नामक अपने स्मरण किस भाषा में लिखे हैं? तो अपने संस्मरण यहां पर संस्मरण जो है ये तुर्की भाषा में इन्होंने यहां पर लिखा है। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किए जाने वाले राजपूत राजा था, तो ये था राणा सांगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। दिल्ली के पुराना किला किसने बनवाया था? तो दिल्ली का जो पुराना किला है ये शाह शेर शाह के द्वारा बनवाया गया था। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। हुमायूं को किस लड़ाई में पराजित के बाद भारत से भागना पड़ा था? ये कन्नौज की लड़ाई के साथ यहां पर इनको यहां पर भागना पड़ा था। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। दिल्ली में हुमायूं के मकबरा जो है ये किसने बनवाया था? तो दिल्ली में हाजी बेगम के द्वारा इस मकबरे को यहां पर बनवाया गया था। मेधावी राजस्व अधिकारी टोडरमल ने किसके अधीन सेवा की थी? ये शेर शाह के अधीन सेवा की थी इन्होंने। कलानौर में राज्याभिषेक के समय अकबर की आयु कितनी थी? ये थी तेरह वर्ष, थर्टीन ईयर। ओके, अगला क्वेश्चन है, महाभारत का फारसी अनुवाद किसने लिखा था? तो ये बदायूनी के द्वारा लिखा गया था।
किसने अकबर के जीवन पर कथा लिखी थी? तो अकबर के जीवन पर जो कथा लिखने वाला व्यक्ति था वो था अबुल फजल। दीन ए इलाही बनाने का मूल उद्देश्य था तो ये था विश्व बंधुत्व। मनसबदारी प्रणाली किसने आरंभ की थी? तो मनसबदारी प्रणाली जो है ये अकबर के द्वारा यहां पर प्रारंभ की गई थी। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने किया? फतेहपुर सीकरी के निर्माण किया था अकबर के द्वारा। यह भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अकबर अपना धर्म विचार विमर्श कहाँ करता था? तो अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श है ये इबादत खाने में करता था। अकबर के प्रारंभिक दिनों में उसका रिले यहां पर रिजेंट कौन था यहां पर? तो रिजेंट था बैरम खां, जिसे आप संरक्षक कहते हैं। किस शासक ने जजिया कर समाप्त किया था? अकबर के द्वारा जजिया कर समाप्त किया गया था। अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? टोडरमल। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम क्या था? यह था रामतनु पांडे। अगला, तुलसीदास ने रामचरितमानस किसके शासनकाल में लिखा? अकबर के शासनकाल में लिखा था। नूरजहां किस मुगल शासक की पत्नी थी? तो ये थी जहांगीर की। अगला क्वेश्चन है, चित्रकारी किसके शासनकाल के दौरान अपने उच्च स्तर पर पहुंच गई थी? तो ये था जहांगीर के शासनकाल के अंदर। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल शाहजहां ने कुछ किस मुगल शहंशाह ने यहां पर तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगाया था? यह लगाया था जहांगीर ने। किस मुगल शहंशाह ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली को स्थानांतरित किया था? शाहजहां के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध तख्ते ताउस किस मुगल भवन में रखाया गया था? दिल्ली के लाल किले के दीवाने आम के अंदर। अगला क्वेश्चन है, डैश किसको उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद में डाल दिया था? यहां पर शाहजहां को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। कौन सा मुगल बादशाह जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? यह जाना जाता है औरंगजेब को। अगला क्वेश्चन है, मुगल शासकों की दरबारी भाषा कौन सी थी? तो ये थी फारसी। अगला देखिए एवरीवन, भारत में बीबी का मकबरा कहां पर स्थित है? भारत में बीबी का मकबरा जो है ये औरंगाबाद में स्थित है। दिल्ली की जामा मस्जिद किस सदी में बनवाई गई थी? सत्रहवीं सदी के अंदर इसका निर्माण करवाया गया था। किसके शासनकाल में एक रुपए का सिक्का टिकसालित किया गया था? ये शेर शाह सूरी के शासनकाल में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा।
शेरशाह की मृत्यु कहाँ लड़ते हुए हुई थी? तो शेरशाह की जो मृत्यु है ये कालिंजर में लड़ते हुए हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। शिवाजी का गुरु कौन था? देखिए जो शिवाजी का गुरु माना जाता है ये माना जाता है रामदास को। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आपके पूछा गया है। छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने किसको भेजा था? तो ये भेजा था राजा जयसिंह को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? लगभग दो बार इनको यहां पर सूरत को लूटा था इनके द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर ये कह सकते हो आप इसे। शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था, तो जो शिवाजी का जो राज्याभिषेक माना जाता है ये सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में माना जाता है। किस यूरोपियन शक्ति से शिवाजी ने गोला और बारूद प्राप्त किए थे? ये फारसियों और पुर्तगालियों और अंग्रेजों से खरीदे थे इन्होंने। नाना साहेब के नाम से कौन प्रसिद्ध है? बालाजी बाजीराव। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन, आप इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, जिस समय सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? यह था शाह आलम द्वितीय। पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवे के काल में समाप्त की गई थी? पेशवा जो प्रथा है ये बाजीराव द्वितीय के शासनकाल में यहां पर समाप्त की गई थी। भारत में पहली बार कौन सा अंग्रेजी जहाज आया था? यह आया था रेड ड्रैगन। सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल के किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई थी? कासिम बाजार के अंदर। अगला क्वेश्चन है, भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? पुर्तगालियों को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत तक समुद्री रास्ते को खोज किसने की थी? तो ये की थी वास्को डिगामा के द्वारा यहां पर की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगाली सत्ता का वास्तविक नींव रखने वाले महानतम पुर्तगाली गवर्नर कौन थे? तो ये थे यहां पर अल्बुकर्क। अगला क्वेश्चन देखिए, गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ हुई संघर्ष में मारा गया था? पुर्तगालियों के साथ हुए संघर्ष में मारा गया था। अगला क्वेश्चन है यहां पर, अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को मद्रास में उगाने के लिए यहां पर मजबूर किया था, यहां पर चावल को उगाने के लिए यहां पर मजबूर किया था। अकाल तख्त का निर्माण किया था। देखिए अकाल तख्त का निर्माण गुरु गोविंद सिंह ने किया था। गुरु नानक देव, नानक देव जो है उनका जन्म कहां पर हुआ था? तलवंडी के अंदर हुआ था यहां पर।
अगला, किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा है? तो ये गुरु अर्जुन देव ने कहा है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, रणजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी लाहौर थी, किस नगर को उनकी धार्मिक राजधानी कहा जाता है? अमृतसर को। अगला क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल ने रोपड़ में रणजीत सिंह के बड़े सम्मान के साथ स्वागत किया था? तो विलियम बेंटिंक के द्वारा यहां पर इनका सम्मान से स्वागत किया गया था। किस लड़ाई में नादिर शाह ने मुगल सम्राट मोहम्मद शाह को पराजित किया था? करनाल की लड़ाई में। अगला क्वेश्चन है, दूसरे एंग्लो मैसूर युद्ध में गवर्नर जनरल कौन था? तो ये था वॉरेन हेस्टिंग। अगला देखिए, मुर्शिद कुली खां, अली वर्दी खां और सिराजुद्दौला कहां के नवाब थे? ये थे बंगाल के नवाब। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। ब्लैक होल त्रासदी की घटना कहां पर हुई थी? ये हुई थी कलकत्ता के अंदर। अगला क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? प्लासी के युद्ध के समय सिराजुद्दौला जो है ये बंगाल का नवाब था। ब्रिटिश ने पंजाब को किस सन में अपने राज्य में मिलाया था? तो अठारह सौ उनचास में ईस्वी में मिलाया था। आर्य समाज के संस्थापक कौन है? दयानाम, दयानंद सरस्वती हैं। वेदों की ओर लौट चलो, ये नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती जी ने दिया था। अगला क्वेश्चन, बुनियादी शिक्षा का विचार पहले किसने प्रस्तुत किया था? महात्मा गांधी जी के द्वारा प्रस्तुत किया था। अलीवर्दी में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो सर सैयद अहमद खां के द्वारा इसकी जो स्थापना है वो की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, राजा राम मोहन राय के विरुद्ध एक ऐतिहासिक आंदोलन का जो आयोजन है वो किया था सती प्रथा। अगला क्वेश्चन, उपनिवेशी भारत में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? विलियम जोन्स के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, सर्वोदय का आशय है तो उसका उत्थान। और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन और इस सीरीज का आखिरी क्वेश्चन है, सत्य शोधक सभा के संस्थापक महाराष्ट्र में कौन थे? तो ये ज्योतिबा फूले थे। Thank you everyone. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा everyone. Thank you everyone and bye guys, take care.